हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं लेकर आई हूँ टमाटर की चटनी। इतनी टेस्टी, देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा और आपकी पूरी फैमिली अंगुलियां चाट चाट कर खाएगी। तो फिर चलिए इसे टेस्टी सी डिलीशियस सी टमाटर की चटनी को बनाना फटाफट से शुरू कर लेते हैं। टमाटर की चटनी बनाने के लिए आप सलाद वाले टमाटर भी ले सकते हो, गोल वाले टमाटर आते हैं आप वो भी ले सकते हो, अध पके, कच्चे या ज़्यादा पके हुए भी ले सकते हो, क्योंकि ये चटनी कच्चे टमाटर की भी बन सकती है, पके हुए टमाटर की भी बन सकती है। और छोटी-छोटी साइज में कट कर लीजिएगा। हाफ के जी मैंने यहाँ पर टमाटर लिए हैं, उसी के अकॉर्डिंग अपन यहाँ पर सारा मेजरमेंट देखेंगे मसाले का। अब नीचे से गैस ऑन करके एक बर्तन में दो टेबल स्पून ऑयल लेंगे। थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा लगेगा तो थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा लीजिएगा और तेल को गरम करेंगे। तेल की जगह आप घी भी ले सकते हो, घी से तो ये और ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तेल अपना गर्म हो चुका है, इसमें चुटकी भर जीरा ऐड करेंगे, लहसुन की कलियां छः सात करस करके, लहसुन जैसे ही फ्राई होगा इसमें सारे टमाटर ऐड कर देंगे। इसमें पानी वगैरह मत ऐड कीजिएगा, डायरेक्ट अपन मसाले ऐड करेंगे, क्योंकि टमाटर अपने आप ही पानी छोड़ देते हैं। हाफ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, सूखा हरा धनिया पाउडर मत ऐड कीजिएगा, डायरेक्ट अपन ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक है। और इन सभी को मिलाकर पका लेंगे। कुछ लोग पीस कर टमाटर को फिर चटनी बनाते हैं, मैं यहाँ पर आपको डायरेक्ट बता रही हूँ, इसे आपको मिक्सी चलाने की या मिक्सी जार लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। टमाटर पक चुके हैं, तेल ऊपर आ चुका है। अब इसमें अपन ऐड करेंगे एक डेढ़ चम्मच शक्कर की। शक्कर की जगह आप गुड़ भी ले सकते हो। शक्कर मिल ना जाए टमाटर में तब तक ही गैस को ऑन रखेंगे। शक्कर भी मिक्स हो चुकी है, तेल अपना ऊपर आ चुका है, चटनी पक चुकी है। अब अपन नीचे से गैस बंद कर देंगे और ये लीजिए अपनी टेस्टी सी डिलीशियस सी लाल टमाटर की सब्जी कह दो या चटनी कह दो, बनकर तैयार हो गई है। ना मिक्सी चलाने की ज़रूरत, ना ज़्यादा मसालों की ज़रूरत, ना किसी सब्जी की ज़रूरत। आप भी बनाइए ऐसी डिलीशियस सी फटाफट बनाने वाली चटनी। मुझे पता है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा।